हेलो बच्चों, तो आज हम लोग टेंथ मार्च पे आ गए हैं। अब देखो एट्थ मार्च तक के पेपर किए थे, फिर नाइन्थ मार्च को छुट्टी थी, इस वजह से हम लोगों ने भी एक दो शिफ्ट की छुट्टी ली। तो आप लोग इतना परेशान हो गए, सभी लोग कमेंट्स में बोल रहे हैं सर पेपर होंगे कि नहीं, सी एच एस एल के पेपर नहीं होंगे क्या? अरे चिंता नहीं करो, सी पी ओ के पेपर मात्र फोर्टीन है, ठीक है, सिर्फ चौदह पेपर करने हैं, तो ये हम लोग फटाफट कर लेंगे, है ना। इनको रेगुलर रखते हैं ताकि ये कंप्लीट हो जाए। और सी एच एस एल के पेपर कितने हैं, टोटल सिक्सटी एट हैं। अगर हम लोग बात करें दो हज़ार सत्रह की, बहुत सारे बच्चे बोल रहे हैं सी जी एल के पेपर करा दो, तो देखो सी पी ओ के पेपर जैसे ही कंप्लीट होंगे तो हम लोग सी एच एस एल का एक पेपर और एक पेपर सी एच एल, ये दोनों एक साथ करेंगे, ठीक है। तो चिंता नहीं करना है, परेशान नहीं होना है। स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। Tenth March shift one two thousand seventeen S S C C H S L का पेपर हम लोग कर रहे हैं। क्या कह रहा है, वह संख्या ज्ञात कीजिए जो उनचास से उतनी ही बड़ी है जितनी पंचानवे से छोटी है, यानी कि मिड में चाहिए। तो आप इन दोनों को जोड़ दोगे कितना आ जाएगा, नब्बे और चालीस एक सौ तीस और एक सौ चालीस और वन फोर्टी फोर, तो आधा कितना हो जाएगा, बहत्तर के बराबर, ठीक है। अगला क्वेश्चन बोला, तंजीम अपने वेतन का एक बटे पाँच भाग अपने दोस्तों पर, वेतन का एक बटे दस भाग आवास पर खर्च करता है, वेतन के एक बटे चार भाग को बचाता है। अच्छा दस है, पाँच है और चार है, तो टोटल मैं कितना, बीस मान लूँ, तो एक बटे पाँच भाग यानी कि चार रुपये दोस्तों पे हो गया, फ्रेंड्स पे। एक बटे दस यानी कि दो भाग ये हो गया रेंट पे, और एक बटे चार यानी कि पाँच भाग ये क्या हो गई, उसकी सेविंग्स हो गई, ठीक है। उसके बाद भी उसके बटुए में कितने, अठारह सौ रुपये, मैंने कहा पाँच चार नौ और दो ग्यारह, तो बचे कितने, नौ रुपये बच रहे हैं। क्वेश्चन में अठारह सौ कितने से गुणा किया गया, दो सौ से। उसका आवास और बचत पर खर्च, आवास यानी कि रेंट पे और बचत पर कुल खर्च कितना है, तो पाँच और दो सात की वैल्यू बतानी है, दो सौ से गुणा हो जाएगा, ये कितना आ जाएगा, फोर्टीन हंड्रेड के बराबर। अगला क्वेश्चन आपको बोल रहा है two plus two minus two Z, ठीक है, टू माइनस टू जेड का अगर आपको वैल्यू निकालना हो <clears throat> तो इसको आप कैसे निकालोगे, ठीक है। ये क्वेश्चन है आपका, देखो तो कैसे करोगे, यहाँ पर देखो अगर मैं इसमें z से एक बार डिवाइड कर दूँ, ठीक है, तो z से जैसे डिवाइड करूँगा तो ये क्या बन जाएगा, देखो two by z minus two plus z, है ना, ये बनेगा। और क्वेश्चन में देखो z plus two by z ये पार्ट और टू बाई जेड पार्ट, इन दोनों का सम कितना दिया गया, दो के बराबर। अगर इनकी वैल्यू दो है और यहाँ एक माइनस टू है तो टू माइनस टू ये कितना हो जाएगा, जीरो आ जाएगा, और फिर जीरो से किसी भी नंबर से आप मल्टीप्लाई करोगे वो जीरो ही रहेगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन तो बड़ा ही फेमस क्वेश्चन है, मल्टीप्लिकेशन है, अगर प्लस का साइन है तो बड़ा वाला नंबर आंसर होता है, माइनस रहता तो छोटा वाला नंबर, ठीक है। बाकी फॉर्मूलाज वगैरह सब आपको पता होना चाहिए कि अगर कोई कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स का मल्टीप्लिकेशन नहीं बनता है तो उस केस में कैसे करते हैं, वो सभी चीज़ें आपको देखना है। मैं आपको एक हिंट दे देता हूँ क्योंकि ये रिपीट हो रहा है बार बार, तो आप इसको इस तरह से कर सकते हो, ट्वेंटी प्लस एक्स, ठीक है, यही सेम नंबर है, यहाँ से लिख सकते हैं। तो अब इसकी वैल्यू आपको फाइंड आउट करनी है। चलो अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन बोला वह बिंदु जिस पर लंबवत द्विभाजक त्रिभुज की भुजाओं पर प्रतिच्छेद करता है उसे किस रूप में जाना जाता है। अच्छा, बढ़िया क्वेश्चन है। देखो परिकेंद्र के रूप में जाना जाता है, बाकी आप सभी को देख लो। देखो जो सेंट्रॉइड होता है वो मीडियंस यानी कि माध्यिकाओं को जब हम लोग ड्रॉ करते हैं, यहाँ से सेंटर से सामने वाली भुजा को दो पार्ट्स में ब्रेक करें तो जो मीडियन जहाँ पे मिलती हैं वो आपका सेंट्रॉइड होता है। अंतःकेंद्र जो होता है वो एंगल बाइसेक्टर से बनता है। एंगल बाइसेक्टर आपको ड्रॉ करना है, जो एंगल बाइसेक्टर जहाँ मीट करेगा वही आपका अंतःकेंद्र होता है। ऑर्थो सेंटर क्या होता है, लंब केंद्र आपका, जहाँ पर भी हम लोग परपेंडिकुलर्स ड्रॉ कर दें, जहाँ पर भी परपेंडिकुलर्स मीट करते हैं ना, तो अगर मेरा राइट एंगल ट्रायंगल है तो जहाँ पर राइट एंगल ट्रायंगल होता है यहाँ पर ही आपका ऑर्थो सेंटर भी लाई करता है। तो परिकेंद्र क्या होते हैं, जो भुजाओं के द्विभाजक लंबवत है ना, यानी कि अगर ये भुजा है तो इसको क्या करते हैं हम लोग, मिड पॉइंट से इसके परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं। इसी तरह से इसके मिड पॉइंट से परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं, और ये हमें कहाँ पर मिलता है, ये मिलता है सरकम सेंटर पे। अगला क्वेश्चन बोल रहा है एक समबाहु त्रिभुज के तीन शीर्षकों को घेरने वाली वृत्त की, तीन शीर्षकों को घेरने वाली वृत्त की त्रिज्या यानी कि क्या दे रहा है आपको, सरकम रेडियस दे रहा है बारह है, तो अगर इनर रेडियस पूछता तो हाफ हो जाती छः, तो बोल रहा है ऊंचाई ज्ञात कीजिए, तो इन दोनों को जोड़ दोगे ये हो जाएगा अट्ठारह के बराबर। अगला क्वेश्चन बोल रहा है P अगर पैंतीस है Q साठ है तो P Q से कितना कम है, P जो है वो Q से, से मतलब वो बेस हो जाएगा, कितना कम है, तो आप कहोगे पच्चीस कम है। अब आपके मन में आएगा कि अरे सर साढ़े तीन सौ है, मैंने पच्चीस और पैंतीस और साठ क्यों लिखा, इसलिए क्योंकि प्रतिशत का क्वेश्चन है, ये समझ में आ गया था। ठीक है, तो एक जीरो से एक जीरो काटोगे, दो से कट जाएगा यहाँ आएगा पाँच, दो से कटेगा यहाँ आएगा तीन, एक सौ पच्चीस बटे तीन, तीन से काटोगे चार बार जाएगा, तीन एक कम तीन, दो हासिल लगा यानी कि दशमलव छः छः, तो forty one point six six, दो रिमाइंडर पे। ठीक है, अगला क्वेश्चन बोला है दो संख्याओं का अनुपात पाँच चार है, दोनों संख्याओं का योग यानी कि नौ, नौ की वैल्यू एक सौ अस्सी गुणा कितने से कर रहे हैं बीस से, छोटी संख्या में बीस से गुणा करोगे ये आपका आंसर हो जाएगा। बोला पी ने पैंतीस के रुपए लगा करके एक व्यवसाय आरंभ किया, क्यू एक वर्ष बाद उसे इक्कीस के रुपए लगा करके उसके साथ जुड़ गया। व्यवसाय शुरू होने के दो साल बाद उन्होंने छब्बीस हज़ार रुपये का लाभ अर्जित किया। ये कितने साल रहा, दो साल, ये कितने साल, एक साल बाद आया था तो एक ही साल रहा। दो साल में इस रेशियो में डिवाइड होना चाहिए, सात से कट जाएगा पाँच, सात से कट जाएगा तीन। तो मैंने कहा इनको अगर दस मिलता तो इनको मिलता तीन, टोटल किस क्या हो गया दस और तीन यानी तेरह, तेरह की वैल्यू छब्बीस है तो एक की वैल्यू कितनी हो जाएगी दो हज़ार के बराबर। तो आपसे क्या पूछ रहा है पी का हिस्सा, तो दो हज़ार से गुणा कर दोगे ये हो जाएगा बीस हज़ार के बराबर। अगला क्वेश्चन है एक्स और वाई का औसत बताना है, एक्स प्लस वाई का मान देखो कितना है, इकतीस से डिवाइड कर दोगे, दस बार जाएगा तीन सौ दस और लगभग तिरानवे बचेगा, तो तीन बार जाएगा तो दस तीन तेरह, तो एक्स प्लस वाई का मान इतना है। औसत क्या होता है बाई टू कर दो तो सिक्स पॉइंट फाइव ये इसका औसत हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन बोला पिछहत्तर सौ रुपये की राशि को दो भागों में विभाजित किया जाता है, प्रतिवर्ष बारह प्रतिशत की दर से पहले भाग पर साधारण ब्याज अट्ठारह परसेंट, दूसरे भाग का साधारण ब्याज के बराबर है। पहली बार पे बारह परसेंट, दूसरे वाले का अट्ठारह परसेंट के बराबर है। तो आप बोलोगे पहले का बारह दूसरे के अट्ठारह के बराबर है। रेशियो मिल जाएगा फर्स्ट और सेकंड में, कितना छः से कट जाएगा, तीन और दो का ये रेशियो आ गया। टोटल सम पाँच है, क्वेश्चन में दिया गया पिछहत्तर, एक की वैल्यू आ जाएगी पंद्रह, पंद्रह तीन पैंतालीस, यानी फर्स्ट वाला कितना है पैंतालीस सौ और सेकंड वाला कितना है तीन हज़ार के बराबर है। आपसे क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है, एक वर्ष के लिए प्रत्येक भाग पे साधारण ब्याज, तो किसी भी एक का साधारण ब्याज आप निकालो, तीन हज़ार का साधारण ब्याज निकाल लोगे अट्ठारह परसेंट की दर से एक वर्ष के लिए, है ना, तो यही आंसर आ जाएगा। दो जीरो से दो जीरो कट जाएंगे, अठारह छत्तीस, अठारह तीन चौवन, पाँच सौ चालीस रुपये, ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला है एक कैलकुलेटर का विक्रय मूल्य तेरह हज़ार नौ सौ चौबीस है और प्रतिशत लाभ कितना अट्ठारह परसेंट है। अगर इतना है तो प्रतिशत लाभ इतना है, यदि विक्रय मूल्य दस दो सौ छाछठ है तो हानि प्रतिशत क्या होगी। देखो भाई थोड़ा सा कैलकुलेटिव क्वेश्चन बन जाता है ये। अगर मैं इसको सौ मानूँ तो ये कितना है एक सौ अट्ठारह और ये वैल्यू आपको दी गई वन थ्री नाइन टू फोर, तो देखो कितने बार कटेगा, अब एक बार पहाड़ा पढ़ोगे तो अट्ठारह हो जाएगा, है ना, एक सौ अट्ठारह तो बचेगा कितना, बीस जुड़ जाए तो थर्टी एट, तो इक्कीस आ जाएगा, है ना, और यहाँ पर दो हासिल हो गया तो ये हो गया, फिर से एक ही बार जाएगा तो कितना बचेगा आपका एक सौ चार, एक सौ चार बचेगा। तो अब ये चार हासिल लग जाएगा, तो अब देखो एक सौ अट्ठारह है, अगर पाँच बार पढ़ूंगा तो पाँच सौ के आसपास जाएगा, तो सात बार पढ़ेंगे सात सौ, लगभग नौ बार अगर पढ़ेंगे तो देखो नौ अठे बहत्तर हो जाएगा, तो पूरा पूरा तो नहीं कटेगा, आठ से काटेंगे आठ अठे चौंसठ, हाँ आठ से पूरा पूरा कट जाएगा, तो ये वन वन एट ही आ जाएगा। तो वन वन एट हो जाएगा, तो सौ से गुणा करोगे तो ये आपका कितना आ जाएगा वन वन एट डबल ज़ीरो। तो आपने बोला ग्यारह हज़ार आठ सौ रुपये क्या है, ये इसका कॉस्ट प्राइस है। आप कितने पे सेल कर रहे हो, दस दो सौ छाछठ, तो कितने का लॉस ले रहे हो। देखो भाई दस में से छः जाएगा चार, नौ में से छः जाएगा तीन, और यहाँ पे कितना बचेगा सात में से दो जाएगा, ये बचेगा पाँच, और यहाँ पर बचेगा एक, तो पंद्रह सौ चौंतीस रुपये का आप एक तरह से लॉस ले रहे हो, कितने पे, ग्यारह आठ सौ पे। तो आप परसेंटेज इसका निकालोगे, देखो दस परसेंट से तो ज़्यादा है क्लियरली, दस परसेंट कितना होता है ग्यारह सौ अस्सी, और उससे देखो कितना ज़्यादा है, तो ये आप देखोगे ग्यारह सौ अगर मैं अस्सी देखूँ तो कितना ज़्यादा है, तो ये चार हो गया, यहाँ पे तेरह आठ, तो ये पाँच हो जाएगा, चार में एक तीन, तो थ्री फिफ्टी फोर अभी भी ज़्यादा है ना। तो अगर एक परसेंट निकालूँ तो एक सौ अट्ठारह, तीन परसेंट एग्जैक्टली है ये, तो तेरह परसेंट के बराबर होगा, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ा सा कैलकुलेटिव बन जाता है, बाकी आपकी जितनी फास्ट कैलकुलेशन करोगे उतनी जल्दी इसका आंसर निकल आएगा, ठीक है। चलो अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। देखो बहुत जगह पे हम लोग टाइम बचाते हैं तो वो ऐसे ही कैलकुलेटिव क्वेश्चंस के लिए ही बचाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला है पैंतालीस प्रतिशत छूट देने के बाद रोहित बेल्ट पर इक्कीस प्रतिशत मुनाफा कमाता है। पैंतालीस परसेंट मतलब अगर सौ की चीज़ को कितना पचपन में बेच देता है तो भी वो कितना सौ की चीज़ पे एक सौ इक्कीस रुपये इस तरह से मुनाफा कमाता है। इसका मतलब उसने मार्कअप किया होगा, कितने का किया होगा, देखो एक रुपये यहाँ पे एक से गुणा करेंगे तो सौ में सौ ही आएगा। पचपन में कितने से गुणा करें कि एक सौ इक्कीस आ जाए, तो आपने कहा ग्यारह से गुणा करना पड़ेगा और पाँच से डिवाइड करना पड़ेगा। तो ये रेशियो होगा एक से ग्यारह बटे पाँच, या फिर मैं इसको लिख सकता हूँ पाँच से ग्यारह का। तो ये किसका रेशियो आ गया, कॉस्ट प्राइस से मार्क प्राइस का। बोल रहा है उसे वस्तु के लागत मूल्य से ऊपर कितनी कीमत को अंकित करना चाहिए, तो पाँच से ग्यारह अंकित करना चाहिए, या फिर प्रतिशत में अगर आंसर दे रहा है, ये ऑप्शंस में ज़रूर परसेंटेज होगा, तो छः अधिक अंकित कर रहा है पाँच पे, एक बटे पाँच कितना होता है बीस परसेंट, तो ये हो जाएगा एक सौ बीस परसेंट के बराबर। ठीक है, अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, सिक्सटी फोर का स्क्वायर रूट लेंगे आठ, इक्यासी का नौ, एक सौ चौवालीस का बारह, तो बारह नौ इक्कीस और आठ ये हो जाएगा उनतीस, उनतीस इसमें से घटा दो, पाँच सौ तेरह में से उनतीस घटाओगे तो तेरह घटेगा तो सोलह बचेगा, सोलह पाँच सौ में घटाओगे तो चार सौ चौरासी, चार सौ चौरासी किसका होता है बाईस का, तो ये इसका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो, बोल रहा है पी चौबीस घंटे में क्यू अट्ठारह घंटे में टैंक भर सकता है, यदि दो नल सुबह ग्यारह बजे खोले जाते हैं तो पी को कितने बजे बंद करना चाहिए ताकि दो बजे तक पूरा भर जाए। ठीक है, तो अट्ठारह और ये, तो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, छः नौ, इसको लिख सकते हैं नौ गुणे दो, इसको लिख सकते हैं आठ गुणे तीन, तो ये आ जाएगा नौ गुणे आठ, है ना, बहत्तर हो जाएगा। तो यहाँ पर ये इसका वैल्यू कितना आ जाएगा चार, और इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी तीन। ठीक है, अब बोल क्या रहा है देखो, कितने समय तक पी को कितने बजे खोला जाता है, सुबह के ग्यारह बजे, और कितने बजे बंद करना है पी को अपराह्न में दो बजे बंद करना है। तो ग्यारह से दो कितना हो गया, तीन घंटे हो गए। तो तीन घंटे में पी को हमें बंद करना है, तो हमने कहा कि ये तो चलेगा ही चलेगा, तो चार तिया बारह तो ये काम कर ही देगा, है ना, ताकि टैंक सुबह दो बजे, अच्छा सुबह ग्यारह बजे खोला गया है, एक बार टाइमिंग थोड़ा सा देख लेते हैं। If the two taps are opened eleven A M, ठीक है, सुबह ग्यारह बजे खोले जाते हैं, at what time in P M should the tap P be closed, fill the tank exactly at two A M, है ना। तो ग्यारह बजे से अब रात भर चल रहा है, काफ़ी लंबा टाइम है। देखो <clears throat> ये सुबह के ग्यारह बजे से रात का जो दो बजता है उस टाइम तक जाना है। तो मैंने कहा ग्यारह से शाम के ग्यारह जब बजेंगे तो ये आपका बारह घंटे हो जाएंगे, और उसके बाद तीन घंटे और, है ना, तो बारह और तीन पंद्रह घंटे। तो पंद्रह घंटे, यहाँ पर थोड़ा सा ये जो दो है ये दोपहर का नहीं है, ये रात का है। ठीक है, तो आपने कहा टोटल कितना, बारह और तीन पंद्रह घंटे काम होना है। अब देखो तो पंद्रह घंटे में आप पी को बंद कर रहे हो, क्यू को तो बंद कर नहीं रहे हो, तो पंद्रह पैंतालीस पंद्रह चौको साठ वर्क तो यही पी क्यू ही कर देगा। तो बचा हुआ काम कौन करेगा, बचा हुआ काम बारह जो है वो पी करेगा। ठीक है, तो पी से कराना है, और पी की एफिशिएंसी कितनी है, तीन है, तो कितना टाइम लगेगा, मात्र चार घंटे लगेगा। ठीक है, तो किस समय बंद कर देना चाहिए, तो अगर समय पूछ रहा है तो ये चार नहीं होगा। देखो ग्यारह बजे से स्टार्ट कर रहे हैं, तीन घंटे तो बारह बजेगा और फिर दो घंटे पे दो, तो दो बजे इसको बंद करना चाहिए। अगर पूछता कितने घंटे में बंद करना चाहिए तो आंसर होता चार घंटे में इसको बंद कर देना चाहिए। ठीक है, तो ये इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा।
अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। <clears throat> देखो बोल रहा है अनुज चार किलोमीटर प्रति घंटे की दर से चलता है, वह छः मिनट देरी से अपने स्कूल पहुंचता है जब चार की रफ्तार से चल रहा है। यदि वह पाँच की रफ्तार से चलता है तो छः मिनट पहले पहुंच जाता है। तो मैंने कहा अगर चार और पाँच की स्पीड है तो लगने वाला समय पाँच और चार होगा, अंतर कितने का है, एक का। क्वेश्चन में कितना दिया गया, बारह मिनट। <clears throat> तो एग्जैक्ट वैल्यू अगर मैं निकालूँ तो ये कितनी आ जाएगी, साठ मिनट, है ना। एक की वैल्यू बारह तो पाँच की वैल्यू साठ हो जाएगी। तो चार के रफ्तार से साठ मिनट ये आ गया। तो अब इसको क्या करोगे, एक घंटे में कन्वर्ट कर दोगे तो ये एक घंटा हो गया। तो चार से तो ये दूरी कितनी आ जाएगी, चार गुणे एक यानी कि चार किलोमीटर के ही बराबर हो जाएगी। अगला क्वेश्चन है, आपको ग्राफ दिया गया है और आपको क्वेश्चंस के आंसर देने हैं। बोला किस वर्ष में विशिष्टता डिस्टिंक्शन के साथ उत्तीर्ण छात्रों की संख्या पिछले वर्ष में उत्तीर्ण छात्रों की संख्या से की तुलना में कम थी। पिछले वर्ष की तुलना में कम थी, यानी कि आप देखोगे तो जहाँ जहाँ पर ग्राफ गिर रहा है, यानी कि एक यहाँ पे हो गया, दूसरा यहाँ पे हो गया। तो ये आपका आंसर 2013 में है, ये आंसर 2016 में है। तो 13 या 16 में से एक ही ऑप्शन होगा। 2017 और 14 के बीच विशेषता के साथ उत्तीर्ण छात्रों की संख्या में अंतर क्या था, 17 और 14 में देखो भी अंतर क्या है, तो 14 में है 3500, 17 में है 6500, अंतर कितने का है, 3000 के बराबर। 2012 में विशेषता के साथ उत्तीर्ण होने वाले छात्रों की संख्या 2011 में विशेषता के साथ उत्तीर्ण होने वाले छात्रों की संख्या से कितनी अधिक थी। 11 और 12 में देखो भाई कितनी अधिक थी, तो आपने कहा देखो 5 ज़्यादा है कितने में, 2 पे, है ना, इतनी अधिक थी। परसेंटेज से देखोगे तो 500 बटे दो यानी कि 250% इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन बोला यदि विशेषता के साथ उत्तीर्ण होने वाले छात्रों को प्रमाण पत्र दिए जाते हैं तो पिछले तीन वर्षों में प्रमाण पत्रों की संख्या क्या है। पिछले तीन वर्षों में तो हम लोग कहाँ से देखेंगे, पिछले तीन वर्ष यहीं से देखेंगे। तो छः और यहाँ पर ये कितना है, ये आपका है दो, तो छः और दो आठ और एक नौ, है ना, नौ और छः ये हो जाएगा पंद्रह, पंद्रह पाँच सौ के बराबर। तो पंद्रह पाँच सौ will be the right answer. अगला क्वेश्चन क्या है, एक आयत की लंबाई और चौड़ाई का अनुपात ये आपको दिया गया है, है ना, ये चौबीस है, ये सात है, ये कितना हो गया, पच्चीस हो गया। अच्छा यही पूछ रहा है विकर्ण की लंबाई, ठीक है। साढ़े दस सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त की परिधि ज्ञात कीजिए। भाई सात होती है तो फोर्टी फोर होता है, तीन बटे दो कर दिया गया तो यहाँ भी तीन बटे दो हो जाएगा, दो से काटोगे बाईस, बाईस तिया छाछठ के बराबर। आगे क्या बोल रहा है देखो, वृत्त है ना, अर्धवृत्त तो नहीं है, हाँ। बयालीस सेंटीमीटर व्यास और चौदह सेंटीमीटर ऊंचाई वाले समकोणीय बेलन, है ना, बेलन हो गया, ऊंचाई कितनी है फोर्टीन है और व्यास इतना है तो रेडियस कितनी है इक्कीस है। आपको क्या बताना है, कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल। तो देखो अगर मैं वन फिफ्टी फोर लिखता तब रेडियस कितनी होती है, सेवन के बराबर, यहाँ पे ट्वेंटी वन है तो कितने से गुणा होगा नौ से, प्लस अगर सेवन होती तो मैं यहाँ टू पाई आर के लिए फोर्टी फोर लिखता, लेकिन यहाँ पे तीन से गुणा हो जाएगा और इसमें भी फोर्टीन से गुणा होगा, ठीक है। तो ये इसका आंसर आएगा। अब देखो या तो आप इसको सॉल्व कर लो, बहुत बड़ी बात नहीं है, ईजिली हो जाएगा। एक चीज़ हमेशा याद रखना कि इसमें आपको हमेशा ग्यारह का मल्टीपल मिलेगा, आंसर जो होना चाहिए ग्यारह का मल्टीपल होना चाहिए। तो देखो ये ग्यारह का मल्टीपल है, पाँच चार नौ दो, ये ग्यारह का मल्टीपल नहीं है, पाँच चार ये ग्यारह का मल्टीपल सॉरी नहीं है, चार और दो छः ये भी ग्यारह का मल्टीपल है। दूसरी चीज़ यहाँ पर देखो तीन दोनों में है, तो तीन है तो तीन का मल्टीपल भी होना चाहिए। तो यहाँ पर देखोगे तो कितना आठ चार बारह, ये भी तीन का मल्टीपल है, छः और छः बारह, ये भी तीन का मल्टीपल है। फर्दर क्या कर सकते हैं, देखो इसमें नौ है तो इसका तो वैल्यू होगा नहीं। डिजिटल सम अगर मैं देखूंगा तो यहाँ पर पाँच है और यहाँ पर आठ है, तो आठ तीन चौबीस यानी कि छः और छः पंचे तीस यानी कि तीन आना चाहिए डिजिटल सम। तो देखो क्या तीन आ रहा है, बारह और बारह यहाँ पे कितना हो जाएगा चौबीस, तो यहाँ डिजिटल सम छः है। यहाँ पर देखो छः और छः बारह तो तीन है, तो डिजिटल सम यहाँ पे मैच कर रहा है, तो डिजिटल सम से मैं बोल सकता हूँ कि आंसर इसका क्या हो जाएगा, लास्ट पार्ट करेक्ट आंसर हो जाएगा। साइन थर्टी की वैल्यू कितनी होती है one by two, two minus one by two कर दोगे तो ये आंसर कितना आ जाएगा थ्री बाई टू के बराबर। अगला क्वेश्चन देखो, ट्रायंगल पी क्यू आर में क्यू पर समकोण है तो ये क्यू हो गया, पी आपको बोल रहा है आधार बटे कर्ण इतना है तो ये हो जाएगा बारह। कॉसेक आर का मान बताइए, तो साइन आर का मान पहले निकाल लो। साइन आर क्या होता है, लंब बटे कर्ण, तो यहाँ पे इसके लिए ये लंब हो गया और ये कर्ण हो गया, ये हो गया पाँच बटे तेरह, तो तेरह बटे पाँच इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, बात सभी को समझ में आ रही है, कोई दिक्कत नहीं है। Thank you for watching guys.